नमस्कार, NI NEWS पर आप सभी का स्वागत है। एक अच्छी खबर नेपाल के लिए निकलकर सामने आई है। खबर है
नेपाल के रियल लाइफ हीरोज की। दोस्तों, नेपाल के real-life hero से आप सब तो बहुत वाकिफ होंगे, जैसे Anmol K.C, Bhuwan K.C और ऐसे तमाम रियल लाइफ हीरोज हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे हाल ही में चल रहे कुछ नेपाल के रियल लाइफ हीरोज की। जी हाँ दोस्तों, बात करेंगे उन नेपाली लोगों की जिन्होंने पूरी दुनिया को दिखा दिया कि नेपाली कभी रुकने वाले नहीं हैं। साथ ही बात करेंगे उन लोगों की भी जिन्होंने साबित कर दिया कि गोरखा को वीर क्यों कहा जाता है। और साथ ही साथ हम बात करेंगे नेपाल के उस सुपर हीरो की जिसने अकेले 15 सालों तक संघर्ष किया एक बड़ी चीज के पीछे और आज उसके रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं। साथ ही साथ नेपाल के लिए तो इंस्पिरेशन है ही, पर पूरी दुनिया के लिए एक बड़ी इंस्पिरेशन है। और अगर आप इन जैसे भगवान को जानते नहीं तो सच में ये गलत होगा। और इसीलिए ये और इनके जैसे तमाम लोग हैं आज के चर्चा का विषय, और इनको लेकर पूरी दुनिया से कई रिएक्शंस देखने को मिले हैं। तो चलिए जानते हैं नेपाल के इन रियल लाइफ हीरोज को। सबसे पहले बात करेंगे नेपाल के उस शख्स की जिसने 15 सालों से अकेले एक काम को शुरू किया और आज उनके साथ पूरी जनता खड़ी है। उन्होंने गवर्नमेंट को कई बड़े नियम बनाने के लिए मजबूर कर दिया और उस शख्स का नाम है Ujjwal Bikram Thapa, जो कि नेपाल के एक एक्टिविस्ट हैं। और इनको हाल ही में दुनिया के एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे देखा जा सकता है जो कि सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म मानते हैं इंस्पिरेशन टॉक्स के लिए, जो कि है टेडेक्स। दोस्तों, इनकी कहानी शुरू हुई थी महज 14 साल से, जो कि बहुत ही इंस्पायरिंग और मोटिवेशनल कहानी है, आपको जरूर सुननी चाहिए। जब ये 14 साल के थे तब इनके पिता ने इन्हें कुछ रुपए दिए थे कि जाके बिजली का बिल जमा कर दो। और जब ये जा रहे थे तब रास्ते में एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल पड़ा। वहां पर एक मां अपने बच्चे को लेकर रो रही थी और उसके लिए मदद की भीख मांग रही थी। उन्होंने पिता के दिए गए पैसे को उस औरत को दे दिया उस बच्चे के इलाज के लिए, और उसके बाद घर वैसे ही चले गए। और जब पिता ने पूछा कि क्या जमा हो गया बिजली का बिल, तो उन्होंने बताया कि मैंने ये पैसे उस औरत को दे दिए। उस पर उनके पिता काफी नाराज हुए, लेकिन पूरी कहानी सुनने के बाद पिता ने उन्हें कुछ भी नहीं कहा, जिससे उनको लगने लगा कि अगर आप अच्छे काम करोगे तो आपके माता-पिता कभी आपको रोकने वाले नहीं हैं। उस घटना के बाद जब वो दूसरी बार अस्पताल गए तो उन्होंने देखा एसिड अटैक की दो लड़कियों को, जिनका नाम था संगीता मगर और सीमा। उसके बाद से उन्होंने एसिड अटैक के पीछे पूरा मोर्चा खोल दिया। दोस्तों, दुनिया में सबसे पेनफुल मोमेंट तब होता है जब एक इंसान को जिंदा जलना पड़ता है, और वैसा ही कुछ झेलना पड़ता है एक एसिड अटैक शख्स को। लेकिन हम जैसे लोग उसको नहीं समझ सकते क्योंकि हम लोग कभी उससे गुजरे नहीं हैं। लेकिन इस घिनौने क्राइम के लिए एक अकेला आदमी जो कि नेपाल में चल पड़ा वो थे Ujjwal Bikram Thapa. जब ये अकेले चल पड़े तो इनके साथ कई और लोगों ने इन्हें ज्वाइन किया, जिसके बाद कुछ ही चंद साल पहले ही रिस्ट्रिक्शन लगाए गए नेपाल की गवर्नमेंट द्वारा एसिड के सेल को लेकर, यानी कि खुलेआम एसिड अब नहीं बिकेगा।
दूसरा बड़ा कदम नेपाल की गवर्नमेंट द्वारा उठाया गया कि जो इस क्राइम को करने की सजा होती थी वो थी 3 से 8 साल के बीच में। इस सजा को बढ़ाया गया 5 से 20 साल के लिए। साथ ही साथ उम्र कैद तक की प्रावधान इसमें लाए गए अगर किसी एसिड पीड़िता की डेथ हो जाती है। साथ ही साथ इनके संघर्ष के बाद ही एसिड अटैक लोगों को जॉब का भी अधिकार मिला है, उनकी आजीविका और उनके सर्वाइवल के लिए, क्योंकि उनका जीवन काफी कठिन हो जाता है अगर एक बार उनके ऊपर एसिड अटैक हो जाता है। और अब एक और बड़ा कदम नेपाल की गवर्नमेंट द्वारा लिया गया है इसी को लेकर, जो कि Ujjwal Bikram Thapa के कड़े संघर्षों द्वारा ही हुआ है। और वो कदम अब ये है कि गवर्नमेंट ऑफ नेपाल जिंदगी भर life time free medical facilities उपलब्ध कराएगा एसिड अटैक में पीड़ितों को, जो कि प्राइवेट और गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में होंगे। और इसके लिए बीर, टिंचिंग, कीर्तिपुर और पटना हॉस्पिटल को अभी तक की निर्धारित किया गया है। और ये हुआ है तो एक शख्स के कड़े संघर्ष की वजह से, जो कि नेपालियों के लिए और कई लोगों के लिए भगवान है, और उनका नाम है Ujjwal Bikram Thapa. और मैं इन्हें सल्यूट करता हूं और इन्हें भगवान का दर्जा इसलिए देता हूं क्योंकि इन्होंने बहुतों की जान बचाई है और कहीं ना कहीं उन सभी दर्द में लोगों को न्याय भी दिलाया। नेपाल में बर्न से रिलेटेड हॉस्पिटल बहुत कम है और जो मेन हॉस्पिटल है वो नेपाल की कैपिटल काठमांडू में ही है। 3 मेन अस्पताल काठमांडू में ही है, जो कि बहुत ज़्यादा बर्न होने के बाद आदमी वहां पर अपना इलाज करवा सकता है। और पूरे नेपाल में बड़े बर्न्स के लिए अस्पताल नहीं है, जिसके चलते अगर कहीं पर ऐसी हिंसा होती है तो उसे काठमांडू आना पड़ता है और काठमांडू आने तक की अगर वो शख्स जिंदा बचता है तो उसका इलाज हो पाता है, जो कि बहुत दर्दनाक है। इसको लेकर भी Ujjwal Bikram Thapa काफी सवाल उठा रहे हैं। और ये बर्न सिर्फ एसिड अटैक से नहीं होते, कई बार महिलाएं चूल्हे केरोसिन से भी जल जाती हैं और कई बार उनके हस्बैंड डावरी के चलते यानी कि दहेज के चलते उन पर मिट्टी का तेल छिड़क कर उन्हें जलाने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे हादसों के लिए प्राविधान तो बनाए गए हैं, लेकिन इलाज की भी व्यवस्था बहुत ज़रूरी है, जिसमें आप सबको सपोर्ट भी करना है। इस वीडियो को शेयर कीजिए, गवर्नमेंट तक ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचाइए, जिससे गवर्नमेंट पर ऐसे अच्छे कामों के लिए प्रेशर बने और ऐसा अटैक करने वालों के प्रति कोई कोताही बरती ना जाए। दोस्तों, Ujjwal Bikram Thapa का मेन कंसर्न ये है कि अगर आपके पैसे से एक आदमी की भी जान बच जाती है तो प्लीज़ अपने पैसे से उसकी जान बचाइए, क्योंकि पैसा तो आप कभी भी कमा सकते हैं। और कुछ ऐसे ही रास्ते पर Ujjwal Bikram Thapa लगातार चलते रहे और उन्होंने कई लोगों की हेल्प की, और वो भी निस्वार्थ, यानी किसी स्वार्थ के बिना। ऐसे ही एक नेपाली शख्स हैं जिनके ऊपर एसिड अटैक हुआ था, जो कि है बसंती परियार, और इनके ऊपर करीबन 7 बार चाकुओं से हमला हुआ है और एसिड अटैक भी हो चुका है। इनका काफ़ी ज़्यादा हॉस्पिटल में टाइम गया और उसके बाद आज वो रिकवर हो चुकी हैं।
और इनकी लाइफ काफ़ी सरल हुई क्योंकि ऐसे चेंजेस हुए नेपाल में एसिड अटैक्स को लेकर। आज वे एक अच्छी लाइफ जी रही हैं और काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट भी हैं। तो कहीं ना कहीं Ujjwal Bikram Thapa का जो एक मोटो था वो देखने को मिल रहा है, क्योंकि एसिड अटैक पीपल काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस महसूस करते हैं इन चेंज ऑफ रूल के ही चलते। तो कैसे लगे आपको नेपाल के ये real-life hero Ujjwal Bikram Thapa? Comment box में ज़रूर लिखें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली तक शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ये वीडियो कहीं ना कहीं सबको मोटिवेट करेगा और इससे कहीं ना कहीं इस घिनौने क्राइम पर रोक भी लगेगी। तो चलिए बढ़ते हैं नेपाल के एक दूसरे रियल लाइफ हीरोज की ओर। दोस्तों, नेपाल के जो दूसरे रियल लाइफ हीरो नजर आए हैं वो है Mustang डिस्ट्रिक्ट से और उनका वीडियो इंटरनेशनल मीडिया पर भी वायरल हुआ है, जहां पर हेल्थ वर्कर Mustang के एक रिस्की नदी को क्रॉस करते हुए नजर आए, वो भी लोगों को वैक्सीनेट करने के लिए। और इस वीडियो को WHO के डायरेक्टर टेड्रोस एडनोम ने ट्वीट किया और इस ट्वीट में उन्होंने लिखा कि कैसे बहुतों की जान बचाने के लिए इन रियल लाइफ हीरोज ने वैक्सीन्स को पहुंचाने के लिए और लोगों की जान बचाने के लिए अपनी जान जोखिम में डाल के अपनी ड्यूटी की है। और ये वीडियो इसीलिए पूरी दुनिया में भी वायरल हुआ कि कैसे नेपाल के फ्रंटलाइन वर्कर आगे बढ़ रहे हैं, जो कि एक कड़ा संदेश देते हैं कि दुनिया में नेपाली कभी रुकने वाले नहीं हैं। आप भी देखिए इस वीडियो को और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा। तो वीडियो के बाद अब आगे बढ़ते हैं एक और रियल लाइफ हीरोज की तरफ, जहां पर नेपाल के कई और रियल लाइफ हीरोज नजर आए। दोस्तों, हाल ही में नेपाल के कई इलाकों में बाढ़ देखने को मिली और इस बाढ़ के दौरान हर आदमी भागता हुआ नजर आया, लेकिन इसी बाढ़ में कई ऐसे भी रियल लाइफ हीरोज नजर आए जो कि इंसानों की जान तो बचा ही रहे थे, साथ ही साथ उन्होंने जानवरों की लाइफ भी बचाई। और ये फुटेज एक वहीं से है जहां पर कई नेपाली यूथ मिट्टी में फंसी हुई एक गाय को बचाने के लिए उतर पड़े और उस गाय को बचा भी लिया, वो भी अपनी जान जोखिम में डालते हुए। और ऐसा एक वीडियो नहीं है, कई तमाम लोगों ने लोगों की जान बचाई और जानवरों की जान बचाई। इसीलिए नेपाली गोरखाओं को वीर कहा जाता है। कैसी लगी आपको ये रियल लाइफ हीरोज की ये रिपोर्ट? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इसको लाइक कीजिए, अगर नहीं पसंद आई तो इसे डिसलाइक कीजिए, बट कुछ तो करके जरूर जाइएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस पर कमेंट करना ना भूलें। साथ ही अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर दबा लें। धन्यवाद। NI NEWS.